ये देखिए फ्रेंड, हमने बॉर्डर के लिए दस नंबर की सिलाई ली है। दस नंबर की सिलाई लेकर हम इस पे, इस वूल से फंदे डालने जा रहे हैं। इस कलर में आपको बताएंगे। तो जैसे हम ना सिंपल फंदे डालेंगे इसके लिए, कैसे वो देखिए। जितने आपने फंदे लेने हैं उतनी इधर आप वूल रख लीजिए, है ना, जितने लेने हैं उसी हिसाब से फिर आप फंदे डाल सकते हैं। तो हम डालेंगे सिंपल फंदे। जे हमने ऐसे क्रॉस किया, दो पीस हैं, तो ऐसे सिंपल फंदे डाल लीजिए, बिल्कुल, है ना। ऐसे भी डाल सकते हैं। और एक और तरीका है जो कि मेरे नए व्यूअर्स हैं या नहीं जानते फंदे डालना, तो वो ऐसे भी फंदे डाल सकते हैं। ऐसे क्रॉस कर लीजिए। जितना थ्रेड में फंदे डालने हैं या जितने लॉन्ग डालने हैं उतना थ्रेड इधर रखिए, बाकी जो गोले वाला थ्रेड है इधर रखिए, फिर आप फंदे डालिए ऐसे सिंपल, ऐसे ये सिंगल ही डालने हैं और बहुत टाइट नहीं डालने फंदे, लूज फंदे डालने हैं क्योंकि हमने इन फंदों को खोलना भी है। तो बड़ा प्यारा सा बॉर्डर बनता है। ये पहले जब बुनते थे ना हमारी दादी नानी, तो वो जे वाला बॉर्डर जरूर बनाती थी। ऐसे हमने सिंपल फंदे डाल लेने हैं ऐसे। ये देखिए फ्रेंड, जैसे ही हमने फंदे डाले, फंदे डालकर हमने एक सीधी सिलाई बना ली है क्योंकि ये राइट साइड थी, फंदे डाले थे ना हमने, तो ये राइट साइड थी। राइट साइड में हमने सीधी सिलाई बना ली है। अब बैक साइड में <clears throat> back side में हमारी उल्टी सिलाई आई है, दिखती है ना। अब हम जहां पे एक ही सीधी सिलाई बनाई है, अब बैक साइड से हम सेकंड सिलाई बनाएंगे ऐसे, बिल्कुल प्लेन उल्टा उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे तो हमारी दो सिलाई हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड, हमारी दो सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हमारी आएगी थर्ड सिलाई, तो थर्ड सिलाई हम पूरी सीधी ही फिर बनाएंगे ऐसे। ये देखिए थर्ड सिलाई भी पूरी ऐसी ही बनाएंगे। हम दस नंबर पे बना रहे हैं इसको।
एक सीधी बनेगी फिर एक उल्टी, तो हमारी फोर सिलाइयां कंप्लीट हो जाएंगी। फिर आपको बताते हैं। ये देखिए फ्रेंड, हमने ये फोर सिलाई बना ली है। इधर से देखिए दो चार, चार लाइनें हैं, फोर सिलाई बन चुकी है। अब हमने इसमें जाली डालनी है, तो वो कैसे जाली डाल के बनेगा बॉर्डर, ये देखिए। फर्स्ट फंदा तो हम सिंपल ही उतार लेंगे। सिंपल उतारने के बाद थ्रेड ले आएंगे आगे और हम करेंगे दो का एक, ठीक है। फिर थ्रेड लाएंगे आगे और करेंगे दो का एक, थ्रेड लाएंगे आगे और करेंगे दो का एक, ऐसे। तो ऐसे जाली बीच बीच में डलती जाएगी। फिर थ्रेड करेंगे आगे और करेंगे दो का एक, थ्रेड करेंगे आगे, करेंगे दो का एक। तो ऐसे हमने पूरी सिलाई बनानी है। ये 42 हमारे 42 फंदे हैं, 42 ही नीचे के हैं, दोनों मिक्स करके इतने ही फंदे रहेंगे। और हम इसको 10 नंबर पे बनाए हैं। तो ऐसे आप करते जाइए, दो का एक, थ्रेड आके दो का एक, तो पूरी सिलाई ऐसे ही बनेगी। ये देखिए लास्ट में हम आगे हैं, जाली डाल लेंगे और दो का एक करेंगे और लास्ट वाला फंदा सिंपल बुन लेंगे ऐसे। तो पूरी जाली हमारी डल चुकी है। अब आते हैं सिक्स सिलाई, ये फिफ्थ सिलाई थी, सिक्स सिलाई जाली वाली और बैक साइड, बैक साइड में हम पूरे फंदे ऐसे ही बुनेंगे। जाली वाला फंदा जो है उसको भी उल्टा बुनेंगे, सिंपल भी उल्टा, मतलब पूरी सिलाई उल्टी। ये देखिए फ्रेंड, हमने पूरी सिलाई उल्टी बनाई है। तो उल्टी सिलाई जो हमने बनाई है ये एक सिलाई है। अब हम सीधी बनाएंगे दो, फिर उल्टी तीन और फिर सीधी चार। चार सिलाई नीचे है, चार सिलाई हम ऊपर बनाएंगे। एक एक बन चुकी है, दूसरी बनाने जा रहे हैं। इसके ऊपर जाली हमारी डल चुकी है।
ऐसे पूरी सीधी सिलाई बनाएंगे, फिर उल्टी, फिर सीधी। ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये फोर्थ सिलाई भी कंप्लीट हो गई है। तो हमने सीधी सिलाई बनाई है, इसमें सीधी बना ली तो हमारी कंप्लीट होगी फोर, क्योंकि फोर सिलाई हमारी नीचे थी, एक दो तीन चार, फोर सिलाई ही ऊपर होनी चाहिए, एक दो तीन चार, तो चार सिलाई ऊपर चार नीचे, बीच में जाली। अब हम इसको फोल्ड कैसे करेंगे, ऐसे फोल्ड होगी ना, नीचे का बॉर्डर ऐसे बनेगा ना, तो कैसे फोल्ड करेंगे वो आपने अब ध्यान से देखना है। तो हम हम जैसे उल्टी साइड है, बैक साइड है तो बुनेंगे, है ना, तो हम इस जो हमने थ्रेड में फंदे डाले थे, हमने आपको बताया था कैसे फंदे डालने हैं, तो हम इसको खोलेंगे। ये जो फंदा है ना, इसको खोल के देखेंगे ऐसे, पहले देखेंगे कहाँ खुलता है ये फंदा, ऐसे खींच कर देख सकते हैं। ये देखिए, ऐसे हम फंदे को खोलते जाएंगे तो हमारे फंदे खुलते जाएंगे। खुल रहे हैं ना। थ्रेड आपने सही से पकड़ना है कि किससे खुलेंगे, अगर गलत थ्रेड पकड़ लिया तो फिर नहीं खुलेंगे। ये देखिए, ऐसे एक एक करके फंदा खुलता जाएगा। ऐसे थोड़ा सा खींच के देखिए। वैसे जो ये ऊपर वाली बाउंड्री है ना, ये पतली पतली ऊपर वाली जो चेन है, यही खुलेगी। ये देखिए, ये फिर ये, फिर आगे का देखते जाइए, ये उसके आगे ये, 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 ये वाली, ऐसे बारी बारी से खोलते जाइए। तो पूरे फंदे खोल लीजिए जितने आपने डाले हैं, तो ऐसे ये फंदे खुल जाएंगे। जी देखिए फ्रेंड, हम इसको इधर ले आएंगे रॉन्ग साइड से, उल्टी साइड से हाथ में पकड़कर इस बॉर्डर को सिलाई से इन फंदों को एक एक करके डालते हुए आगे ले आएंगे ऐसे।
इन पूरी लाइन को उठा लेंगे, जहां से लेके जहां एंड तक एक एक फंदा उठाते जाएंगे। ऐसे ये सिलाई है ना, इसको पीछे ऐसे डालेंगे तो सीधा आएगा, ऐसे नहीं डालना है, उल्टा फंदा आता है। ऐसे सिलाई का फेस ऐसे करके मुंह ऐसे डालेंगे, फिर पीछे से एक एक फंदा पकड़ते हुए हम पूरे फंदे ले लेंगे। ऐसे बड़े ध्यान से ये उठाने हैं फंदे, ऐसे, फिर आगे वाला, फिर आगे वाला, ऐसे ऐसे फंदे उठा लेने हैं पूरे। ये देखिए फ्रेंड, हमने पूरे फंदे उठा लिए हैं। हम हम जहां बुन रहे थे ना, वो ए लाइन है, ए सिलाई है, ये हमने फंदे खोल कर उठाए हैं। अब हम इन दोनों को आपस में ऐसे कर लेंगे, ठीक है। सिलाई दूसरी ऐसे करने के बाद अब हम जो थ्रेड से बुन रहे, ये तो हमारा खुला हुआ थ्रेड है जिससे फंदे खोले थे। अब इसको और इसको दोनों को आपस में जोड़ेंगे। कैसे जोड़ेंगे? ये हमारा राइट साइड होगा, फ्रंट साइड, ये बैक साइड स्वेटर का, बॉर्डर का, तो ऐसे करेंगे। तो हम क्या करेंगे, पहले एक वाला फंदा ये पीछे वाला ऐसे लेंगे, फिर आगे वाला आगे से ऐसे ऐसे लेकर दो का एक करेंगे ऐसे, और फंदे उतारेंगे। फिर पीछे वाला फंदा लेंगे और आगे वाला, तो इसको भी उल्टा ही बुनेंगे। फिर पीछे वाला फंदा ऐसे लेंगे जैसे उल्टा बुनते हैं, जे भी जैसे उल्टा बुनते हैं, तो ऐसे दो फंदों का एक एक करते जाएंगे ऐसे। ये देखिए ऐसे दो का एक किया, ये बैक साइड आएगा, ये राइट साइड आएगा। तो ऐसे आप हमने पूरे फंदे जितने भी डाले हैं, ट्वेंटी फोर्टी टू डाले हैं तो फोर्टी टू ही फंदे आने चाहिए बराबर। ये देखिए ये राइट साइड आएगा हमारा, है ना, और ये बैक साइड। तो ऐसे हम पूरे फंदे बाइंड करते हुए जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड कितना सुंदर बन के आया है। ये है राइट साइड फर्स्ट फ्रंट और ये है बैक। बैक में एक उल्टी लाइन आ गई। अब आप कोई भी बॉर्डर बनाइए, सीधे उल्टे का, दो सीधे दो उल्टे, कोई भी बॉर्डर बनाइए, चाहे उल्टे उल्टे बनाइए। तो हम दो सीधे दो उल्टे का बॉर्डर बनाएंगे ऐसे, दो सीधे दो उल्टे, जैसा बॉर्डर चाहते हैं, दो सीधे दो उल्टे, दो सीधे दो उल्टे। अगर उल्टा उल्टा बनाना चाहते हैं तो उल्टा उल्टा भी बना सकते हैं। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप बॉर्डर कैसा चाहते हैं। ऐसे ये देखिए, उल्टा उल्टा बनाइए चाहे सीधा सीधा। अब हम बनाएंगे इसमें एक और बॉर्डर, सीधा सीधा, सीधा और उल्टा। हम बनाएंगे एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा एक उल्टा। तो ऐसा बॉर्डर रेडी करेंगे इसके ऊपर, बहुत सुंदर लगेगा। ये देखिए ऐसे बॉर्डर बनाएंगे। अगर आपको ये वाला बॉर्डर अच्छा लगा हो हमारा बनाने का तरीका, तो हमें लाइक एंड Subscribe जरूर कीजिए और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और इस पे हम नए नए प्रोजेक्ट लेके आएंगे जो कि आप अपने बच्चों के लिए बना सकते हैं। तो आप खुश रहिए अपने परिवार के साथ। अगर आप Subscribe करेंगे, बेल को प्रेस करेंगे, फिर उसमें दो लाइनें आती हैं, उसको उस पर भी टच करेंगे, उसके बाद हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास आएंगे और आप अच्छे और सुंदर सुंदर डिज़ाइन बना पाएंगे। तो प्लीज़ Subscribe कर लें। Thank you, bye bye.